Hello friends, Competition Community में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सुचिता गढ़ीवाल और मैं आपको पढ़ाने वाली हूं मध्य प्रदेश के भूगोल से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न। आप सभी को पता है कि mppsc का एग्जाम जस्ट हमारे सामने है और इस एग्जाम की अच्छे से तैयारी करने के लिए हम आपके लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की सीरीज लेकर आए हैं, जिसमें हमारा पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के राज्य के पशु के बारे में असत्य कथन बताइए। देखिए, जब भी आप एमसीक्यू लगाते हैं तो आपको क्वेश्चन और आंसर दोनों को बहुत अच्छे से पढ़ना होता है। तो इसमें आपसे पूछा है मध्य प्रदेश के राज्य की पशु के बारे में असत्य कथन बताइए, अर्थात आपको एक गलत कथन का चयन करना है। देखिए ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं। मध्य प्रदेश का राज्य की पशु रुस्वर्स डुवाउसेली है। इसे मध्य प्रदेश के सत्ताईसवें स्थापना दिवस पर राज्य की पशु घोषित किया गया था। यह सर्वाधिक कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। सभी कथन सत्य हैं। अब ये है मध्य प्रदेश का राज्य की पशु जो कि है एक बारहसिंगा। देखिए इस बारहसिंगा के बारे में थोड़ी डिटेल देख लेते हैं। यह बारहसिंगा मध्य प्रदेश के 25वें स्थापना दिवस पर वर्ष 1981 में मध्य प्रदेश का राज्य की पशु घोषित किया गया था। यह बारहसिंगा सर्वाधिक कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम रुसवर्स डुआउसेली है। रुसवर्स डुआउसेली है। यह जो बारहसिंगा है, यह बारहसिंगा ब्रेडरी प्रजाति से संबंधित है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाने के कारण कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान देश का पहला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान बना है जिसने अपना शुभंकर जारी किया है। और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान ने अपना शुभंकर जारी किया और वह शुभंकर है भूर सिंह दा बारहसिंगा। भूर सिंह दा बारहसिंगा। और इस शुभंकर को कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान ने वर्ष 2017 में लागू किया था या जारी किया था। और इसकी डिजाइन जो भूर सिंह दा बारहसिंगा है, इसकी डिजाइन रोहन चक्रवर्ती जी के द्वारा दी गई है। तो इस हिसाब से हमने बारहसिंगा के बारे में सब कुछ देख लिया। कान्हा किसली के बारे में थोड़ा सा देखते हैं तो यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। जिला लगता है मंडला और बालाघाट। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में होलो और बंजर घाटियां हैं और यहाँ पर एक बैगा मंगलू सड़क है जो कि बहुत ज्यादा फेमस है। इस सड़क में बैगा महिलाएं कार्य करती हैं, गाइड का कार्य करती हैं। अब ऑप्शन में चलते हैं। देखिए मध्य प्रदेश का राज्य की पशु रुसवर्स डुआउसेली है, बिल्कुल सही। बारहसिंगा का वैज्ञानिक नाम है यह। इसे मध्य प्रदेश के 27वें स्थापना दिवस पर राज्य की पशु घोषित किया गया था। हमने देखा इसे 25वें स्थापना दिवस पर राज्य की पशु घोषित किया गया था। तो ये ऑप्शन हो जाएगा गलत, असत्य कथन था, तो ये हमारा आंसर है। यह सर्वाधिक कान्हा किसलिए राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है, ये भी हो जाएगा सही।
क्वेश्चन नंबर दो, मध्य प्रदेश के राज्य की गीत का वर्णन सर्वप्रथम किस किताब में किया गया था? ऑप्शन नंबर एक, अमृत से नदी नर्मदा, एक रानी ऐसी भी, प्रणाम मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश दर्शन। जब बात करते हैं मध्य प्रदेश के राज्य की गीत की, तो मध्य प्रदेश का राज्य की गीत है मेरा मध्य प्रदेश। सुख का दाता सबका साथी शुभ का यह संदेश है, माँ की गोद पिता का आश्रय मेरा मध्य प्रदेश है। यह है मध्य प्रदेश का राज्य की गीत। इसकी रचना की थी महेश श्रीवास्तव जी के द्वारा और इस गीत का गायन किया था शांतनु मुखर्जी ने या फिर शान ने। इसका वर्णन किस किताब में सर्वप्रथम किया गया है तो हम देखते हैं। देखिए, पहले अमृत से नदी नर्मदा की बात करें तो अमृत से नदी नर्मदा अमृतलाल बेगड़ जी के द्वारा लिखी गई किताब है और अमृतलाल बेगड़ जी को ही नर्मदा पुत्र भी कहा जाता है। अमृतलाल बेगड़ जी ने नर्मदा नदी पर बहुत सारी किताबें लिखी हैं, जैसे कि तीरे तीरे नर्मदा, नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, अमृत से नदी Narmada, river of joy Narmada, ऐसी बहुत सारी किताबें अमृतलाल बेगड़ जी ने ही लिखी हैं। एक रानी ऐसी भी, एक रानी ऐसी भी एक जीवनी है जो कि मृदुला सिन्हा जी के द्वारा लिखी गई है और यह लिखी गई है विजया राजे सिंधिया के ऊपर। प्रणाम मध्य प्रदेश, प्रणाम मध्य प्रदेश वह पुस्तक है जिसमें महेश श्रीवास्तव जी ने मेरा मध्य प्रदेश गीत का वर्णन किया है, अर्थात इसका आंसर हो जाएगा प्रणाम मध्य प्रदेश। क्वेश्चन नंबर तीन, मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाने वाली मां नर्मदा का उद्गम कहाँ से होता है? ये क्वेश्चन आपने बहुत बार देखा होगा, पर हमने यहाँ पे इसके आंसर अलग-अलग रखे हैं। देखिए, पहला है बरघाट, पुष्पराजगढ़, फूलबाग और देपालपुर। तो इसका आंसर आपको सबसे पहले इसका आंसर जानने के पहले नर्मदा नदी के बारे में कुछ डिटेल बता देते हैं। देखिए, यह है मां नर्मदा। नर्मदा जो है वो भ्रंश घाटी में बहती है। भ्रंश घाटी का मतलब होता है दोनों ओर ऊंचे ऊंचे पहाड़ और एक सकरी घाटी से जो नदी निकलती है वो होती है भ्रंश घाटी। तो ये है भ्रंश घाटी और इसमें से नर्मदा बह रही है और आगे चलकर यह अपना एक विशाल रूप बनाती है। नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? जिला लगता है अनूपपुर, क्षेत्र लगता है अमरकंटक, अमरकंटक के अंदर अमरकंटक, अमरकंटक के अंदर तहसील लगती है पुष्पराजगढ़। पुष्पराजगढ़ के भी अंदर एक सरोवर है जिसका नाम है सरस्वती सरोवर, और सरस्वती सरोवर के भी भीतर में एक कुंड है जिसको कहा जाता है नर्मदा कुंड। यहां से नर्मदा नदी का उद्गम होता है।
देखिए एग्जाम में आपसे क्वेश्चन कहीं से भी पूछ सकता है। आपको हो सकता है ऑप्शन में अनूपपुर ना मिले या अमरकंटक ना मिले, आपको ऑप्शन में सरस्वती सरोवर मिल जाए या फिर पुष्पराजगढ़ मिल जाए, तो आपको हर तरीके से तैयार रहना है कि क्वेश्चन जैसा भी पूछे हमें उसका आंसर आना चाहिए। नर्मदा नदी की बात करते हैं तो इसकी कुल लंबाई तेरह बारह किलोमीटर है, जिसमें से दस सतहत्तर किलोमीटर यह केवल मध्य प्रदेश में बहती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के साथ साथ महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों में भी बहती है। नर्मदा नदी का जो नर्मदा कुंड है, इसी के नाम से आपको याद रखना है कि रेवा कुंड। देखिए नाम एक ही है, नर्मदा नदी का नाम ही रेवा है, लेकिन रेवा कुंड अमरकंटक में ना होकर ये मांडू में स्थित है, जो कि रानी रूपमती महल के अंदर है। क्वेश्चन नंबर चार, मध्य प्रदेश के संबंध में सत्य कथन बताइए। अब आपको क्या देखना है, सत्य देखना है, मतलब सही कथन बताना है। यह गोंडवाना लैंड का भाग है, इसे हृदय प्रदेश व हीरा स्टेट भी कहा जाता है। विभिन्न प्रकार की संस्कृति के कारण इसे लघु भारत कहा जाता है और उपयुक्त सभी। इसमें आप अगर अच्छे से देखेंगे तो मध्य प्रदेश की डिटेलिंग दी है, मतलब मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय पूछा है। तो सबसे पहले हम जब मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश भारत के एकदम मध्य में है, इस कारण से इसका नाम मध्य प्रदेश है। साथ ही साथ में इसे हृदय प्रदेश भी कहा जाता है, हृदय प्रदेश। इसे भारत का दिल भी कहा जाता है। इसे टाइगर स्टेट कहा जाता है, हीरा स्टेट कहा जाता है, सोया स्टेट कहा जाता है, नदियों का मायका कहा जाता है। मध्य प्रदेश को ये सारे नाम देने के अलग-अलग कारण हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश कहते हैं क्योंकि हृदय की तरह एकदम दिल में है भारत के। टाइगर स्टेट इसलिए कहते हैं क्योंकि मध्य प्रदेश में भारत में सर्वाधिक टाइगर मध्य प्रदेश के अंतर्गत ही आते हैं और सेकंड नंबर में कर्नाटका आता है। हीरा स्टेट की बात करें तो भारत में सर्वाधिक हीरे का उत्पादन मध्य प्रदेश से होता है। वहीं सोया स्टेट की बात करें तो ऐसा नहीं कि मध्य प्रदेश सोया हुआ स्टेट है, बल्कि मध्य प्रदेश भारत में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन करता है। भारत के कुल सोयाबीन के 80% उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। नदियों का मायका, मध्य प्रदेश में छोटी बड़ी नदियां मिलाकर लगभग 207 नदियों का उद्गम होता है। इस कारण से मध्य प्रदेश को नदियों का मायका भी कहा जाता है। तो देख लेते हैं। हाँ, एक और चीज है, मध्य प्रदेश को लघु भारत भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि भारत में जिस प्रकार से विभिन्न प्रकार की संस्कृति है तो वैसे ही मध्य प्रदेश में भी विभिन्न प्रकार की संस्कृति पाई जाती है, इस कारण से इसे लघु भारत भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ये, यह गोंडवाना लैंड का भाग था। जब, जब पृथ्वी दो भागों में बटी हुई थी, एक था अंगारा लैंड और दूसरा था गोंडवाना लैंड, तो यह बिल्कुल सही है कि मध्य प्रदेश जो है वो गोंडवाना लैंड का भाग था। इसे हृदय प्रदेश व हीरा स्टेट भी कहा जाता है, ये भी सही है। विभिन्न प्रकार की संस्कृति के कारण इसे लघु भारत कहा जाता है, ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी।
मध्य प्रदेश के पूर्वी बिंदु से पश्चिमी बिंदु के मध्य समय अंतराल कितना है? जब हम बात करते हैं समय अंतराल की तो आपको पता होगा कि जो टाइम जोन चलते हैं ना, इन्हें ही समय अंतराल में गिना जाता है, जो कि देशांतरों से डिसाइड होते हैं। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश का समय अंतराल कितना है। बत्तीस मिनट दो घंटे, तीस मिनट टू पॉइंट थर्टी घंटे, ठीक। अब इसका मतलब ये है कि बत्तीस मिनट दो घंटे, तीस मिनट ढाई घंटे। अब देखिए आपको कैसे याद रखना है, जब भारत की एक जगह से दूसरी जगह की दूरी पूछी जाती है कि भारत के पूर्व से पश्चिम के मध्य दूरी कितनी है, तो ये आती है दो घंटे के आसपास। तो वहीं मध्य प्रदेश के सबसे पूर्वी जिले और सबसे पश्चिमी जिले के मध्य की दूरी तीस मिनट है, तीस मिनट, ठीक। अब सबसे पूर्वी हिस्सा कौन सा है, सबसे पश्चिमी हिस्सा कौन सा है? भारत के नक्शे पे जिस तरफ में पश्चिम बंगाल है वो हिस्सा पूर्वी हिस्सा है, तो सबसे ज्यादा पूर्वी जिला हो गया सिंगरौली। वहीं सबसे ज्यादा पश्चिमी जिला हो जाएगा अलीराजपुर, जो कि नया जिला बना हुआ है। अब इन दोनों के मध्य जो स्पेस है, जो दूरी है, वो लगभग तीस मिनट है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल पर विचार कीजिए। अब हमको मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल के बारे में बात करना है। मध्य प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का दस दशमलव अड़तीस प्रतिशत में फैला है। मध्य प्रदेश की उत्तर से दक्षिण की लंबाई 605 किलोमीटर स्क्वायर है। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस किलोमीटर है। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। जब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई 605 किलोमीटर स्क्वायर है। वहीं मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग से पश्चिमी भाग तक की लंबाई अर्थात सिंगरौली से अलीराजपुर तक की लंबाई 870 किलोमीटर है। मध्य प्रदेश के क्षेत्रफल की बात करें तो मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। कुछ कुछ किताबों में आपको तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर भी मिलता है और इसका सीधा सीधा कारण है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच में किरार घाटी क्षेत्र को लेकर विवाद चल रहा था और अंत में मध्य प्रदेश इस विवाद को जीत जाता है और समझ में आता है कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल 45 से बढ़कर बावन कर दिया जाए। तो इस हिसाब से मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। तो आंसर हमारा होगा भारत के मध्य प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का दस दशमलव अड़तीस प्रतिशत में फैला है। तो ये गलत है क्योंकि मध्य प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल में नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत में फैला हुआ है। मध्य प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में दूसरा स्थान रखता है। वहीं वहीं मध्य प्रदेश जनसंख्या की दृष्टि से संपूर्ण भारत में छठा स्थान रखता है या छठवां स्थान रखता है।
तो इसका आंसर क्या होगा देख लेते हैं। मध्य प्रदेश भारत के कुल क्षेत्रफल का दस दशमलव अड़तीस प्रतिशत में फैला है, गलत है। मध्य प्रदेश के उत्तर से दक्षिण की लंबाई 605 किलोमीटर है, सही है। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस किलोमीटर स्क्वायर है, गलत है। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है, बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर बी और डी जिसमें हो, अर्थात ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश के जनसंख्या घनत्व व सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिलों में कितने व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर का अंतर है? सवाल थोड़ा घुमावदार है। ऑप्शन देखते हैं। 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 619 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, 855 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और 620 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। आजकल ना पीएससी बहुत ज्यादा डिटेल में जाके क्वेश्चन पूछ रही है और थोड़ा उलझा के क्वेश्चन पूछ रही है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जनसंख्या घनत्व किसे कहा जाता है। जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व देखिए, मान लीजिए ये एक कोई व्यक्ति है और इस व्यक्ति के एक किलोमीटर उत्तर, एक किलोमीटर दक्षिण, एक किलोमीटर पूर्व और एक किलोमीटर पश्चिम, इस पूरे क्षेत्र में जितने लोग निवास करते होंगे वह इस क्षेत्र का जनसंख्या घनत्व कहलाएगा। मान लीजिए यहाँ पे चार लोग निवास करते हैं। अब ये चार लोग निवास करते हैं तो जनसंख्या घनत्व हो गया चार व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब यहाँ पे चार लोग निवास नहीं करते, यहाँ पे मान लीजिए चार सौ लोग निवास करते हैं, तो ये हो गया चार सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। जब हम बात करते हैं कि जितने ज्यादा लोग इसके अंदर रहेंगे वहां उतनी ज्यादा संसाधनों की कमी होगी, अर्थात जगह बहुत कम है पर लोग बहुत सारे रहते हैं। वही जितने कम लोग रहेंगे अर्थात जगह तो बहुत सारी है पर लोग बहुत कम रहते हैं, तो सा-, ज्यादा अच्छी कंडीशन होगी वो वाली सेकंड कंडीशन, अर्थात जहाँ पे जगह बहुत सारी है पर लोग एक दो तीन चार ही रहते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम देखें कि मध्य प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो वो है भोपाल जिला। भोपाल जिले के कुल क्षेत्रफल में आठ सौ पचपन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, मतलब पर एक किलोमीटर में आठ सौ पचपन व्यक्ति रहते हैं। वहीं मध्य प्रदेश का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है डिंडौरी, और डिंडौरी में चौरानवे व्यक्ति, चौरानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। तो इस हिसाब से ज्यादा अच्छी कंडीशन तो डिंडौरी की हुई, लेकिन जनसंख्या सबसे ज्यादा कहाँ हो गई, फिर हो गई भोपाल पे। तो इस हिसाब से हम क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। अब मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व कितना है, सबसे ज्यादा भोपाल का, सबसे कम डिंडौरी का। अब संपूर्ण मध्य प्रदेश की जब बात करेंगे कि सारे मध्य प्रदेश में कितना जनसंख्या घनत्व है, तो वो है दो सौ छत्तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर।
अब क्वेश्चन में चलिए, मध्य प्रदेश का जनसंख्या घनत्व अर्थात 236 व्यक्ति वाह सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले जिले में कितने व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर का अंतर है? सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किसका था? भोपाल का था। कितना था? तो 855 था। अर्थात अब आपको 855 माइनस 236 करना होगा तो आंसर आपका आ जाएगा 619 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बी। बाघों का डीएनए टेस्ट कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उड़ीसा। देखिए ये नहीं होना चाहिए ना कि मध्य प्रदेश की क्वेश्चन लगा रहे तो मध्य प्रदेश ही आंसर होगा। अब इसके बारे में हम बात कर लेते हैं बाघ के बारे में। बाघों की हाल ही की आई रिपोर्ट में भी यही दर्शाया गया है कि भारत में सर्वाधिक जो बाघ हैं वह मध्य प्रदेश के अंतर्गत है और मध्य प्रदेश के ही अंतर्गत सबसे ज्यादा बाघ जिस राष्ट्रीय उद्यान में आते हैं वो है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। जैसे कि हमने देखा था अभी थोड़ी देर पहले कि जनसंख्या घनत्व, वैसे ही बाघों का जनसंख्या घनत्व या बाघों का घनत्व सर्वाधिक कहाँ पर है तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में है, क्योंकि यहाँ पे प्रति आठ किलोमीटर में एक बाघ मिलता है। तो इस हिसाब से सबसे ज्यादा बाघ कहाँ हुए? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में हुए। अब बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान ही वह राष्ट्रीय उद्यान है जिसमें बाघों का डीएनए टेस्ट कराया जा रहा है, तो इस कारण से आंसर होगा Madhya Pradesh, option number C. Madhya Pradesh के वे जिले जो अन्य दो जिले की सीमा को स्पर्श करते हैं, झाबुआ, अलीराजपुर, शिवपुरी, मुरैना, झाबुआ, विदिशा, भिंड, श्योपुर, अलीराजपुर, छिंदवाड़ा, मुरैना, बालाघाट, सिंगरौली, झाबुआ, मंडला, अलीराजपुर। देखिए ये आपका बना है मैप। अब इसके हिसाब से हमको देखना है कि कौन से ऐसे जिले हैं जो दो राज्यों की सीमा को स्पर्श करते हैं। तो एक हो जाएगा आपका अलीराजपुर जिला, ये दो राज्यों की सीमा को स्पर्श कर रहा है, नीचे ये महाराष्ट्र को स्पर्श कर रहा है और ऊपर ये गुजरात को स्पर्श कर रहा है। अगला हो जाएगा हमारा बालाघाट, क्योंकि बालाघाट भी छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र दोनों की सीमा को स्पर्श करता है। इसके अलावा हो जाएगा शिवपुरी और हो जाएगा मुरैना। तो इस हिसाब से अब हम चलते हैं ऑप्शन की तरफ। झाबुआ, अलीराजपुर, शिवपुरी, मुरैना, ये वाला बिल्कुल सही लग रहा है। दूसरा देखते हैं झाबुआ, विदिशा, भिंड, श्योपुर। देखिए इसमें एक ऑप्शन दिख रहा है विदिशा। मैप में विदिशा को जब आप देखते हैं तो विदिशा एकदम बीच में है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये तो पहले ही गलत हो गया। विदिशा को ही देखिए, आपको एलिमिनेट करना सीखना होगा। अलीराजपुर, छिंदवाड़ा, मुरैना, बालाघाट। छिंदवाड़ा की जब बात करते हैं तो छिंदवाड़ा एकदम दक्षिणी जिला है, ये देखिए ये केवल महाराष्ट्र की सीमा को स्पर्श कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर हमारा ये वाला भी गलत हो गया सी।
सिंगरौली, झाबुआ, मंडला। मंडला की बात करेंगे तो मंडला केवल छत्तीसगढ़ को स्पर्श करता है। ये है मंडला और ये छत्तीसगढ़ को मात्र स्पर्श कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी भी हमारा कैंसिल हो गया, तो ऑप्शन नंबर ए होगा हमारा राइट आंसर। अब आपको समझ में होगा कि हमको एकदम इजी तरीके से अब हम एग्जाम नहीं निकाल सकते, हमको एग्जाम में बहुत डिटेल में जाना होगा। और दूसरी चीज, अगर आपको लग रहा है कि मैप थोड़ा कठिन है, हर एक जिले की लोकेशन याद करना, तो ये आपको एकदम से नहीं होगा, ये धीरे धीरे होगा। धीरे धीरे आपको लोकेशन भी याद हो जाएगी कि कौन सा जिला कहाँ पर स्थित है। मध्य प्रदेश का पहला स्नेक पार्क किस राष्ट्रीय उद्यान में खोला गया है? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और पेंच राष्ट्रीय उद्यान। देखिए, जब इन राष्ट्रीय उद्यानों की हम बात करते हैं तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, मंडला जिले के अंतर्गत आता है। इसके अंतर्गत बंजर घाटियां हैं, इसके साथ साथ में बैगा मगलू सड़क है जहाँ पे बैगा महिलाएं गाइड का काम करती हैं। सबसे ज्यादा बाघ और इसके साथ ही साथ में सबसे ज्यादा जो है बारहसिंगा पाया जाता है, जो कि रुसवर्स डुवाउसेली प्रजाति का है। अब सबसे ज्यादा बाघ बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में भी पाए जाते हैं, पर इसमें भी पाए जाते हैं। ठीक, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के धार जिले के अंतर्गत आता है। यहाँ पर डायनासोर के अंडों को संरक्षित करके रखा गया है और विभिन्न प्रकार के जीवाश्मों को संरक्षित करके रखा गया है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, सबसे छोटा नहीं दूसरा सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है, भोपाल में स्थित है और यही राष्ट्रीय उद्यान है जिसके अंदर स्नैक पार्क खोला गया है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे, पेंच राष्ट्रीय उद्यान छिंदवाड़ा जिले के अंतर्गत आता है। भारत का पहला रामायण कला संग्रहालय कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश की बात नहीं हो रही, भारत की बात हो रही है। तो भारत का पहला रामायण कला संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? चित्रकूट, हरिद्वार, ओरछा, अयोध्या। देखो चारों भगवान राम से संबंधित हैं, तो इसका आंसर होगा आपका ओरछा। ओरछा कहाँ पर स्थित है? तो ओरछा जो है मध्य प्रदेश का नया जिला बना है निवाड़ी, और निवाड़ी जिले के अंतर्गत ओरछा आता है। निवाड़ी जिले में तीन तहसीलें हैं, एक है ओरछा, दूसरा है निवाड़ी, तीसरा है पृथ्वीपुर। तो वही ओरछा की बात हो रही है। अब ये जो ओरछा है ना, इसे यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर की अस्थायी सूची में शामिल किया है। इसके साथ ही साथ में ये जो निवाड़ी जिला है, इसका गठन हुआ था 1 अक्टूबर 2018 को, और यह मध्य प्रदेश का बावनवां जिला बना है। वह सबसे नया जिला बना है। किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो ये आता है सागर संभाग के अंतर्गत। किस जिले से अलग होके बना है? तो टीकमगढ़ जिले से अलग होके बना है।
घातक पशु बीमारियों के लिए वैक्सीन बनाने वाली प्रदेश की एकमात्र बायोलॉजिकल लैब कहाँ स्थित है? जबलपुर, महू, भोपाल, सागर। इसका आंसर हो जाएगा महू। महू कहाँ स्थित है आपको पता होना चाहिए। तो महू जो है यह इंदौर में स्थित है, इंदौर में स्थित है। महू वही स्थल है जहां पर भीमराव अंबेडकर जी जैसे महान व्यक्तित्व का जन्म हुआ। ये वही स्थल है जहां पे मामा टाटिया भील जैसे महान क्रांतिकारी की समाधि है। महू वही स्थल है जहां से चंबल नदी का उद्गम होता है और महू में ही पाताल पानी जलप्रपात स्थित है जो कि चंबल या फिर चोरल नदी पर स्थित है। देखो इसके दो साक्ष्य मिलते हैं, या तो पाताल पानी को हम चंबल में मानते हैं या तो हम चोरल में मानते हैं। ठीक। एमवाई हॉस्पिटल के संबंध में असत्य कथन छाटिए। देखिए जब एमवाई हॉस्पिटल की बात होती तो आपको पता होना चाहिए ये कहाँ पर स्थित है, तो यह हॉस्पिटल इंदौर में स्थित है। Option number A, MY hospital की स्थापना यशवंत राव होलकर के नाम पर की गई है। एमवाई हॉस्पिटल की स्थापना वर्ष 1955 में इंदौर जिले में की गई थी। एमवाई हॉस्पिटल में मध्य प्रदेश का प्रथम बोन मैरो ट्रांसप्लांट सेंटर खोला गया है। उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको क्या छाटना है? असत्य छाटना है, मतलब गलत कथन छाटना है। जब बात करते हैं कि एमवाई हॉस्पिटल इंदौर में खोला गया है और इंदौर के किस क्षेत्र में खोला गया है, तो जिस तरफ हम राजवाड़ा वाली रोड में जाते हैं ना, तो राजवाड़ा के तरफ में एमवाई हॉस्पिटल खोला गया है। इसके साथ ही साथ में इसे वर्ष 1955 में ओपन किया गया था। यह किसके नाम पे? तो महाराजा यशवंत राव होलकर के नाम पे एमवाई हॉस्पिटल ओपन किया गया है। इसके साथ में ही आपको पता होना चाहिए कि महाराजा यशवंत राव का संबंध सीधे सीधे अहिल्याबाई होलकर जी से है। अहिल्याबाई होलकर जी के जो सेनापति थे तुकोजी राव होलकर, उनके बेटे रहे हैं यशवंत राव होलकर। और यह एकमात्र ऐसा सेंटर है जिसमें bone marrow transplant centre open किया गया है। तो ये तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि असत्य पूछ रहा था इस कारण से। मध्य प्रदेश के गठन के पूर्व मध्य प्रदेश राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना था? मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ है? वो हुआ है 1 नवंबर 1956। और इसके बाद मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ है? तो 1 नवंबर वर्ष 2000। तो ये पूछ रहा है 1 नवंबर वर्ष 2000 के पहले मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना था? तो मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल था 443446, चार सौ तिरालीस चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर मध्य प्रदेश का इससे पहले का क्षेत्रफल था।
मध्य प्रदेश में सबसे अधिक लिंगानुपात किस जिले में है? अब लिंगानुपात का क्या मतलब होता है? देखिए, लिंगानुपात का सिर्फ सीधा मतलब ये होता है कि जब बहुत सारे लड़कों में लड़कियों की संख्या को गिना जाता है, जैसे कि मान लीजिए आपके घर में दस लड़के हैं, अब आपने बोला हमारे घर में दस लड़के हैं और तीन लड़कियां हैं, तो ये हो गया लिंगानुपात एक तरीके से। तो राज्य के सिलसिले में हम देखते हैं कि प्रति हजार पुरुषों में महिलाओं की संख्या को लिंगानुपात कहा जाता है। तो मध्य प्रदेश में सबसे अधिक लिंगानुपात बालाघाट, भिंड, मुरैना, श्योपुर किस जिले में है? तो मध्य प्रदेश का सबसे अधिक लिंगानुपात जो है वो बालाघाट जिले के अंतर्गत आता है, जो कि है एक हजार इक्कीस बालिकाएं प्रति हजार बालक। इसके अलावा मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जो लिंगानुपात है वो है बालाघाट, मंडला, डिंडौरी और अलीराजपुर जिलों में। वहीं सबसे कम लिंगानुपात किसमें है? तो भिंड और मुरैना जिलों में सबसे कम लिंगानुपात पाया जाता है। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा किस राज्य से स्पर्श करती है? मध्य प्रदेश की सबसे ज्यादा सीमा किस राज्य के साथ स्पर्श करती है? तो देखिए, ये हो गया मध्य प्रदेश, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। तो मध्य प्रदेश के उत्तर में कौन सा जिला है? तो मध्य प्रदेश के उत्तर और पूर्व में जिला है यूपी। वहीं मध्य प्रदेश के उत्तर और पश्चिम में जिला है राजस्थान। वहीं मध्य प्रदेश के पश्चिम और दक्षिण में जिला है इस तरफ में गुजरात, और सबसे ज्यादा दक्षिण में है महाराष्ट्र, इस तरफ में है सीजी। तो इस हिसाब से मध्य प्रदेश पांच जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, परंतु मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा यूपी के साथ स्पर्श होती है। तो आंसर होगा आपका उत्तर प्रदेश। मध्य प्रदेश में पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? निर्मला बुच, जमुना देवी, प्रतिभा पाटिल, आनंदीबाई पटेल। देखिए, जब हम इस ऑप्शन की बात करते हैं तो निर्मला बुच जो है वह मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव रही हैं। वहीं प्रतिभा पाटिल की बात करें तो आपको पता होगा कि ये भारत की राष्ट्रपति भी रही हैं। आनंदीबाई पटेल जो है वो मध्य प्रदेश की अभी कुछ समय पहले राज्यपाल नियुक्त की गई थी। इसके साथ साथ में जमुना देवी पहली विपक्ष की नेता थी। मध्य प्रदेश के अंतःवर्ती जिलों की संख्या कितनी है? जब मध्य प्रदेश के अंतःवर्ती जिलों की संख्या पूछ रहा है तो आपको क्या बताना है? ऑप्शन नंबर ए 18, 17, 14 और 16। देखिए, ये है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश में बहुत सारे जिले हैं, कुल मिला के कितने जिले हैं? बावन जिले हैं। इन बावन जिलों में कुछ जिले ऐसे हैं जो एकदम बीच में हैं और कुछ जिले ऐसे हैं जो सीमा को स्पर्श करते हैं मध्य प्रदेश की।
इस प्रकार से। तो अंतःवर्ती जिले वे जिले होते हैं जो किसी दूसरे राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं, अर्थात ये जो बीच वाले जिले हैं ना, इन्हें कहा जाता है अंतर्वर्ती जिले। तो मध्य प्रदेश में कुल अंतर्वर्ती जिलों की संख्या कितनी है? तो ये है कुल सत्रह। देखिए कहीं कहीं आपको आंसर अठारह भी मिलेगा, और अठारह क्यों मिलेगा मैं आपको वो भी बता देती हूँ कि मध्य प्रदेश के किनारे में एक जिला है, इस तरफ में पश्चिम, पूर्वी तरफ में, पूर्वी दक्षिणी क्षेत्र में, वह जिला है मंडला जिला। और किताबें ऐसा बताती हैं कि मंडला जिला जो है वह छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श नहीं करता है, पर मंडला जिला छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करता है और इसका क्षेत्र छिलपी घाटी वाले क्षेत्र से जाकर लगता है। तो इस हिसाब से हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में अंतर्वर्ती जिलों की संख्या 18 ना होकर 17 होगी। Answer number B. Madhya Pradesh में कौन से जिले में अफीम बोई जाती है? जब अफीम की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि अफीम जो है एक ये नशीला पदार्थ है और इस पदार्थ से दवाइयां भी बनाई जाती है और दूसरे नशीले पदार्थ या ड्रग्स भी बनाए जाते हैं। तो इसका सर्वाधिक उत्पादन होता है option number A Mandsaur, Shivpuri, Sagar और बिलासपुर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए मंदसौर। जब अफीम की बात हुई है तो आपको पता होना चाहिए कि गांजा, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक गांजा कहाँ बोया जाता है? तो वो जिला है खंडवा। और खंडवा और खरगोन को सर्वाधिक कपास बोने के कारण भी जाना जाता है। इस कारण से जब कपास जो है वह सर्वाधिक खंडवा और खरगोन से होता है तो इस कारण से इन दोनों जिलों को सुनहरा जिला भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश में पहली उद्योग नीति कब लागू की गई थी? देखिए, उद्योगों को बढ़ाने के लिए मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा उद्योगों के विकास के लिए एक नीति जारी की जाती है, उसे ही उद्योग नीति कहा जाता है। तो यह उद्योग नीति उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बावन, दो हज़ार दस और 2011 कब लागू की गई थी? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ बहत्तर में। 1972 में मध्य प्रदेश की पहली उद्योग नीति लागू की गई। वहीं वर्ष 2010 में मध्य प्रदेश की नई उद्योग नीति लागू की गई। उन्नीस सौ बावन की बात करते हैं तो यह वह समय है जब मध्य प्रदेश की पहली वन नीति लागू की गई थी। देखिए उन्नीस सौ बावन, जब बावन इसमें वन आ गया ना तो वन नीति, मध्य प्रदेश की पहली वन नीति उन्नीस सौ बावन में लागू की गई थी। मध्य प्रदेश के किस जिले की सीमा राजस्थान और गुजरात राज्य को स्पर्श करती है? रतलाम, अलीराजपुर, नीमच और झाबुआ।
ये आया एमपी का मैप। हमें क्या देखना था, मध्य प्रदेश की कौन सी सीमा गुजरात और राजस्थान दोनों राज्यों को स्पर्श करती है। तो आप अच्छे से देखेंगे तो अलीराजपुर जो है वो महाराष्ट्र और गुजरात को स्पर्श करता है और राजस्थान और गुजरात की सीमा जो है वो झाबुआ जिले के साथ लगी हुई है। तो आंसर होगा झाबुआ। ठीक, तो इसका आंसर होगा आंसर नंबर डी झाबुआ। वहीं जब पूछ ले महाराष्ट्र और गुजरात के साथ सीमा तो फिर अलीराजपुर लगाता है। मध्य प्रदेश के राज्य के गान के रचनाकार कौन है? इसका आंसर मैंने पहले वाले क्वेश्चन में दे दिया था, आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन है शांतनु या Shan Mukherjee, option number B Anil Madhav Dave, option number C Mahesh Srivastava, option number D Sunil Jha. इसका आंसर आप देंगे हमें कमेंट में। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? देखिए मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री की जब हम बात करते हैं तो 1 नवंबर 1956 में जब मध्य प्रदेश का गठन किया गया था तो मुख्यमंत्री बनाया गया था पंडित रविशंकर शुक्ल जी को। और पंडित रविशंकर शुक्ल जी जो थे वो अनिर्वाचित मुख्यमंत्री थे। अर्थात सीधा सीधा मतलब ये है कि इनका निर्वाचन नहीं हुआ था, चुनाव नहीं हुआ था, इनका केवल चयन किया गया था, बताया गया था कि इन्हें अब जो है मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। इसके साथ ही साथ में इनकी मृत्यु हो जाती है दिसंबर में। जब इनकी मृत्यु होती है तो इसके बाद में नए मुख्यमंत्री बनाए जाते हैं जो होते हैं भगवत राव मंडलोई जी। तो मध्य प्रदेश के दूसरे मुख्यमंत्री जो बनते हैं जो कि कार्यवाहक मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि इनकी मृत्यु हो गई। और मृत्यु कैसे हुई, तो ये पद पे रहते हुए इनकी मृत्यु हुई, इस कारण से जो दूसरे मुख्यमंत्री कार्यवाहक मुख्यमंत्री बने वो थे भगवत राव मंडलोई जी। कुछ समय बाद इनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो जो पूर्णकालिक और निर्वाचित मुख्यमंत्री बनते हैं वो होते हैं कैलाश नाथ काटजू जी। लेकिन क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछा है कि पूर्णकालिक और पहले मुख्यमंत्री, पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे, तो आंसर होगा Pandit Ravishankar Shukla, question number option number B. Mallakhamb के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? प्रभाष जोशी पुरस्कार, विक्रम पुरस्कार, एकलव्य पुरस्कार और डी हो जाएगा अहिल्याबाई पुरस्कार। देखिए मलखंब क्या है आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए। तो मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है मलखंब, मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है। तो मलखंब एक ऐसा खेल है जिसमें कम समय में खिलाड़ियों के पूरे शरीर का व्यायाम हो जाता है। इसके साथ ही साथ में इसे मध्य प्रदेश का राजकीय खेल घोषित किया गया है। इसके लिए दिया जाने वाला राजकीय पुरस्कार है प्रभाष जोशी पुरस्कार। देखिए प्रभाष जोशी पुरस्कार जो है ना, यह मलखंब के क्षेत्र में दिया जाता है, परंतु जो हमारे प्रभाष जोशी जी थे ये खिलाड़ी नहीं थे बल्कि एक वरिष्ठ पत्रकार थे।
इनको सम्मान देने के लिए इस खेल में प्रभाष जोशी पुरस्कार दिया जाता है। इसके साथ ही साथ में मलखंब की जब हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, एक पोल होता है, मतलब एक डंडा होता है और इसमें बहुत सारा ऑयल लगा होता है और फिर लोग इसके ऊपर चढ़कर अलग-अलग प्रकार के करतब दिखाते हैं। मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा की ओर कौन सा राज्य अवस्थित है? बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा इजी। हमने कितनी बार बता दिया कि मध्य प्रदेश पांच राज्यों के साथ स्पर्श करता है और दक्षिण में कौन सा राज्य है। ऑप्शन है Chhattisgarh, Rajasthan, Uttar Pradesh, Maharashtra. Option number D Maharashtra. Madhya Pradesh के किस जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है? अर्थात क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो सबसे बड़ा जिला है option number A Mandla, Chhindwara, Seoni और जबलपुर। देखिए जब जबलपुर की बात करेंगे ना तो जबलपुर जनसंख्या की दृष्टि से तो बड़ा जिला है और क्षेत्रफल भी बड़ा है, लेकिन सबसे बड़ा जिला होगा छिंदवाड़ा। तो मध्य प्रदेश में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है छिंदवाड़ा, वहीं जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है इंदौर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है निवाड़ी, जो कि मध्य प्रदेश का बावनवां जिला है, और यही जिला जो है वो ही जनसंख्या की दृष्टि से भी सबसे छोटा जिला है। मध्य प्रदेश पर नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध कौन सा है? जब नर्मदा नदी की बात करते हैं तो नर्मदा नदी पर बहुत सारे छोटे बड़े बांध बनाए गए हैं। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बांध और नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध, दोनों बातों में बहुत अंतर है। Option number A Indira Sagar बांध, बी तवा बांध परियोजना, बरगी बांध और महेश्वर बांध। देखिए नर्मदा नदी पर जो सबसे बड़ा बांध है वो है सरदार सरोवर बांध, और सरदार सरोवर जो है यह गुजरात में स्थित है, तो इस कारण से यहाँ पे ऑप्शन नहीं, क्योंकि यहाँ पे मध्य प्रदेश पर स्थित पूछा है, तो मध्य प्रदेश पर स्थित नर्मदा नदी का सबसे बड़ा बांध है इंदिरा सागर बांध, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश को स्पर्श नहीं करती है? भिंड, सतना, शिवपुरी और श्योपुर। देखो एकदम ऑब्जेक्टिव जो है एकदम सेम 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 है। भिंड, सतना, शिवपुरी और श्योपुर। इस मैप में देखते हैं हम, भिंड स्पर्श कर रहा है सीधे सीधे, शिवपुरी स्पर्श कर रहा है, श्योपुर, श्योपुर कहाँ है? राजस्थान की तरफ में है, तो इसका आंसर होगा श्योपुर, क्योंकि पूछा था स्पर्श नहीं करती है, तो आंसर हो जाएगा श्योपुर, ऑप्शन नंबर डी।
मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश की संज्ञा किसने दी थी? महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित रविशंकर शुक्ल। देखिए, मध्य प्रदेश जब बना उस समय में 1 नवंबर 1956 को, तो इस समय तक महात्मा गांधी जीवित नहीं थे, तो ये कट गए पहले ही। सरदार वल्लभ भाई पटेल हो सकते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू भी हो सकते हैं और रविशंकर शुक्ल भी। रविशंकर शुक्ल जी जो थे वो मध्य प्रदेश के पहले सीएम बनाए गए थे और मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश की संज्ञा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने दी थी। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य के मध्य किस घाटी को लेकर विवाद चल रहा है? इसका आंसर भी मैंने आपको पिछले क्लासेस में दे दिया है, पिछले क्वेश्चंस में दे दिया है। देखिए, अब आपके पास दो क्वेश्चन है जिनका आपको आंसर देना है। पहला तो ये हो गया कि किस घाटी को लेकर विवाद चल रहा है और दूसरा था कि मध्य प्रदेश के दक्षिण में कौन सा राज्य अवस्थित है। और एक और क्वेश्चन हमने पूछा है, तो इन तीन क्वेश्चन के आपको आंसर देने हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.